दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने realme के फ़ोन में फेसबुक को हाइड या फिर अनहाइड करना चाहते हैं तो वो कैसे करेंगे, कैसे छुपाएंगे या फिर कैसे उसको बाहर निकालेंगे, दोनों चीज़ें हम वीडियो में बताएंगे। तो चलिए पहले जानते हैं कि कैसे इसको हाइड करेंगे। हाइड करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाना होगा। इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा आपको। आप करेंगे यहाँ पर नीचे की ओर स्क्रॉल तो आपको एक सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक कर लीजिएगा। उस पर क्लिक करने के बाद नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे, बॉटम की साइड हल्का सा हाइड ऐप्स का एक ऑप्शन दिखाएगा, इस पर क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद अपना प्राइवेसी पासवर्ड डाल देंगे। अगर अभी तक नहीं सेट किया है तो सेट करने को कहेगा, कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर ढूंढ लेंगे फेसबुक कहाँ पर है, ये रहा फेसबुक, इसको क्लिक करके ऑन कर दीजिए, ये हाइड हो जाएगा। अब आपने अगर एक्सेस कोड नहीं सेट किया होगा तो आपसे वो सेट करने को कहेगा, तो आपको एक पॉपअप दिखाएगा, सेटिंग्स का ऑप्शन दिखाएगा, उस पर क्लिक करके आप सेट कर लीजिएगा एक्सेस कोड। ओके, उसमें करना क्या, आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। हैश दबाइएगा, जो भी सेट करना है वो कर दीजिएगा, फिर से हैश दबा दीजिएगा। ओके, बस सेट हो जाएगा और ये ऑन हो जाएगा। आप देख सकते हैं फेसबुक गायब हो गया। एक्सेस करने के लिए डायल पैड खोलेंगे और यहाँ पे अपना जो भी पासकोड है, एक्सेस कोड, वही डाल देंगे। ठीक है, जैसे ही पूरा डाल करके हैश दबाएंगे आपको ये दिखा देगा। आप देख सकते हैं यहाँ से आप इसको खोल करके चला सकते हैं। अगर हिडन था, अनहाइड करना है तो वहीं पे जाएंगे अपना सिंपली सेटिंग्स में, इस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे नीचे की साइड इस पे क्लिक करेंगे, हाइड ऐप्स पे प्राइवेसी पासवर्ड डालेंगे, हिडन पे क्लिक करेंगे, फेसबुक दिखाएगा, बंद कर दीजिए इसको, अनहाइड हो जाएगा। अब हम आपको दिखाते हैं, फेसबुक दिखाने लगा होगा, ये देखिए। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।